रंदीप सुर्जेवाला जी, सुरेश पचोरी जी, राकेश कतारे जी, हमारे कैंडिडेट्स, शशान्त भार्गव जी, विक्रम सिंग जी, विक्रम सिंग जी, रगुवंशी जी, निशंक जेन जी, रानी अहिवार जी, जिताना है सबको, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टे के सब वरिष्ट नेता, भाई और बैनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, आप दूर-दूर से मेरी बात सुनने आए, इसके लिए दिल से मैं धन्यवाद करता हूँ. मद्यप्रदेश के अब मेरे काफी दोरे लग गए हैं, और मैं सेंट परसेंट कह सकता हूँ, कि यहां पे कॉंग्रेस पार्टी का तुफान आने जा रहा है. एक सो आप लिख के रख दो, मद्यप्रदेश की जनता कॉंग्रेस पार्टी को एक सो पैंतालेस से एक सो पचास सीट तक दिने जा रही है. और इसका कारण है, सबसे पहला कारण, पांच साल पहले, आप सब ने कॉंग्रेस पार्टी की सरकार चुनी थी, बीजपी की सरकार नहीं चुनी थी, आपने. मध्य प्रिदेश की जन्ता ने कॉंग्रेस पार्टी को चुनाव जिताया थी सई और फिर बीजेपी के नेताओं ने नरेंद्र मोदी जी ने शुवराज चोहान जी ने अमिट शाजी ने मिलकर MLA's को खरीद कर आपकी सरकार मध्य प्रिदेश की चुनुई ही सरकार को चोरी किया करोणों रुपे देकर करोणों रुपे देकर कॉंग्रेस पार्टी के MLA's को खरीद कर सोदा करके जो आपका निर्ने था जो आपकी दिल की अवाज थी उसको बीजेपी के नेताओं ने प्रदान मंत्री ने कुचलने का काम किया आपके साथ दोका किया किसके साथ मध्यप्रदेश के अरब पतियों को दोका नहीं दिया किसानों को दोका दिया मजदूरों को छोटे वियापारियों को युवाओं को बेरोजगार युवाओं को दोका दिया हम आपकी सरकार चलाना चाहते थे हमने किसानों का करजा माफ किया था 27 लाख किसानों का कॉंग्रेस पार्टी ने करजा माफ किया थो आपको याद होगा उस समय बीजेपी के नेताओं ने कहा था कॉंग्रेस पार्टी ये काम नहीं करेगी मगर हमने काम करके दिखाया पूरा मध्यप्रदेश जानता है और देखिए शिवराज जी का काम देखना है तो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे बेरोजगार युवा जो है आथ उठा के दिखा दो यह देखो लाइन लग गई तो यहाँ पे मध्यप्रदेश में आप किसी भी युवा जे पूछो क्या करते हो यह जवाब मिलता है कुछ नहीं करते मोधी जी अपने भाशन में हर भाशन में कहते हैं हर डिस्ट्रिक में जाते हैं कहते हैं यहाँ हमने 500 कार खाने खुले है एक दिखा दो मुझे जो कार खाना खुला हो नरेंद्र मोधी जी ने अमिच्छा जी ने शिवराज चोहान जी ने मैं देखना चाहता हूँ कहां है यह कार खाना एक भी नहीं है अभी अभी यहाँ स्टेज पे मुझे बताया गया सत्रा सो करोर रुपए आपके शेहर के लिए भेजे गए इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए सरकों के लिए आप तक एक रुपिया नहीं पहुँचा इनके बरश्ट्रक्चर के जेब में चला गया आपके जेब में आपके सरकों पे आपके बच्चों को नहीं मिला तो देखिए हम बीजेपी से लड़ते हैं करनाटक में हमने इनको मार के बगाया है हिमाचल प्रदेश में मार के बगाया है नफरत के साथ नहीं, देखो हम नफरत के बाजार में महबत की दुकान खुलते हैं, हम अहिंसा के सिपाई हैं हम मारते नहीं है, मगर मद्या प्रदेश में प्यार से मार कर हमने इनको बगाया, कहा कि भई तुम्हारे यहां भी जगह नहीं है, तुमने करनाटक को बहुत बुरी तरह लूटा, 40% सरकार चलाई, चलो भागो यहां से, अब कॉंग्रेस पार्ट की सरकार आएगी, और सिद्धर रमया जी से मैं आपको बताता हूँ, मैंने सिद्धर रमया जी को पहली बात क सिद्धर रमया जी और मैं बैटे वहाँ के चीफ मिनिस्टर है, मैंने उनसे कहा देखिए, सिद्धर रमया जी, यहां पे यद्धु रप्पा जी और बीजेपी ने करनाटक की जंता से करोणों रुपे चोरी किये हैं, अब आपका काम, सिद्धर रमया जी मैंने का, अब आपका काम, जितना पैसा पिछले पांच सालों में, वहां भी वही हैं उन्होंने चोरी की थी सरकार, यहां भी चोरी की, वहां भी चोरी की थी, जितना पैसा इन्होंने पिछले पांच सालों में गरीबों के जेब से लिया है, मैंने चीफ मिनिस्टर से कहा, उतना पैसा आ आप गरीबों के जेब में डालोगे आप अकाउंट निकालो जितना इन्हों ने अरब पतियों को दिया उतना आप गरीबों को दोगे यहां पे गया सिलिंडर का क्या रेट है 1200 करनाटक में जानते हूं क्या रेट है 500 500 रुपय का सिलिंडर है यहां हमारी माताय बेहने आई हैं यहां 1400 है ना वहां 500 है ठीक है तो वहां पे 900 रुपय है तो गया सिलिंडर के बचे करनाटक में महिलाओं के अब दूसरी बात सुनिए सिद्धर अमाया जी ने कॉंग्रेस पार्टी में पार्टी ने करनाटक में महिलाओं के लिए चाहे वो बुजूर्ग हों बच्ची हों महिलाओं के लिए पूरे करनाटक में बस के टिकेट फ्री कर दिये मतलब बस में महिला जाती है कुछ खरीदने जाती है इलाज करवाने जाती है एक रुपिया नहीं देती एक पैसा नहीं देती है करनाटक में किसानों का करदा माफ हुआ चलिए 36 गड ले जाता हूं आपको 36 गड में वो ही बात मैंने चीफ मिनिस्टर से कही जितना पैसा इन्हों ने 36 गड के किसानों से लूटा है उतना पैसा आप 36 गड के किसानों को दोगे यह मैंने का हमने वाइदा किया था दान के लिए 36 गड़ में 2500 रुपे प्रती क्विंटल मिलेगा गैरंटी कर दी हमने चुनाओ के एक दम बाद 2500 रुपे प्रती क्विंटल उनका दाम हो गया आप जानते हो 36 गड़ में दाम क्या है आज नए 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 चपिस्तो चालिज नए आज 2800 और चुनाओ के बाद 3200 मजदूरों को 10 रुपे मिलते हैं मजदूरी के लिए सरकार से हमारी सोच जब तक हम जनता की जेब में पैसा नहीं डालेंगे तब तक अर्ध्यवस्ता चालू नहीं हो सकती तब तक रोजगार नहीं मिल सकता चत्तिस गड़ में कुछी दिन पहले मेरी किसानों से बात हुई मैंने उनसे पूचा एक किसान था मैंने उससे पूचा भाई बताओ यहां पे सही रेट मिल रहा है धान के लिए धान हुगाते हैं धान के लिए सही रेट मिल रहा है तो आपकी जो आपका जो खेत है उसका दाम बढ़ा होगा आपकी खेत का क्या दाम है मैंने किसान से पूचा उसके जवाब से मैं हिरान हो गया हैरान हो गया मुझे कहता है राउल जी मुझे अपने खेत का दाम नहीं मालूम मैंने कहा ये क्या बोल रहे हो आप कैसे किसान हो कि आपको अपने खेत का दाम है नहीं मालूम कहता है मुझे दाम से कुछ लेना देना नहीं है मैं इस खेत को कभी बेचूँगा ही नहीं पूरी जिन्दगी मैं इस खेत को नहीं बेचूँगा क्यों क्योंकि 36 गड़ की सरकार मुझे धान के लिए सई रेट देती है 36 गड़ की सरकार ने 5 साल में जो मेरा कर्जा लगा था BJP की सरकार जब थी बीजेपी की सरकार जब थी जब मेरा करजा लगा था वो सारा का सारा करजा कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने उतार दिया उसने मुझे बताया राहुल जी मैं सोचता था किसी दिन स्कूटर खरीदूँगा स्कूटर छोड़िये मैंने गाड़ी खरीद ली है होता क्या है हम किसान मजदूर के जेब में पैसा डालते हैं यहां हमने कर्जा माफी की बात की 27 लाग किसानों का कर्जा माफ किया मैं आपको यहां गैरंटी दे रहा हूँ चुनाओ के बाद मध्यप्रदेश में किसानों का कर्जा माफ होगा 2 लाग रुपे तक का कर्जा माफ होगा क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि जब किसान के जेब में पैसा आए मजदूर के जेब में पैसा आए तो उस पैसे को जाके वो खर्च करे शोट करी दे, पैंट करी दे, जूता करी दे, मोबाल पोन करी दे, स्कूटर करी दे, गाड़ी करी दे अगर किसान और मजदूर पैसा खर्च करेंगे तो फाइदा किसका होगा? छोटे दुकंदार का फाइदा होगा, छोटे वियापारियों का फाइदा होगा छोटे फ्यापारियों का फाइदा होगा छोटे दुकंदारों का फाइदा होगा बेरोजगारी मिटेगे चेन है भाईयों और बेनों चेन है और चेन की नीव फांडेशन किसान और मजदूर है अगर हिंदुस्तान का मध्यप्रदेश का किसान और मज़दूर मजभूत नहीं है तो हिंदुस्तान कमजोर है सीदिजी बात अब हम क्या करते हैं हम पूरा का पूरा फोकस गरिमों पर लगा देते हैं पैसा हम आपके जैप में डालते हैं करते हैं बड़े-बड़े contractors को वो contract देते हैं अधानी जी को अंबानी जी को आपका धन पूरा का पूरा पकड़ा देते हैं अधानी जी का bank loan माफ होता है नरेंद्र मोधी जी ने 14 लाख करोड रुपे अरब पतियों का हाँ चौक गए सच है 14 लाख करोड रुपे अरब पतियों का माफ किया यह पैसा अधानी का नहीं है यह पैसा कहां से आता है जी एस्टी से आता है जी एस्टी का पैसा कौन देता है आप क्या सोचते अधानी देता है आपने ये शर्ट करी दी GST का पैसा दिया यहां आए स्कूटर में आए पेट्रोल डाला GST का पैसा दिया बिजली का स्विच चलाया अधानी को पैसा गया तो आप लोग पैसा देते हो एरपोर्ट आपका पोर्ट आपका सड़क आपकी सब आपका है क्यों पैसा आपके जेब से आ रहा है जब उनका कर्जा माफ होता है बैंक के पास पैसा कहां से आता है पब्लिक सेक्टर बैंक है स्टेट बैंक और इंडिया कहां से आ रहा है पैसा आस्मान से तो नहीं गिर रहा है उपर से तो नहीं आ रहा है आपकी जेब से आ रहा है तो हिंदुस्तान में मध्यप्रदेश में क्या हो रहा है आप जाते हो पेट्रोल पंप जाते हो आपको पता नहीं लगता बस यह कमी है पेट्रोल पंप में जाते हो पेट्रोल भरते हो स्कूटर में वहाँ पे मीटर चलता है मीटर एक मीटर आपको दिखता है और दूसरा मीटर वहाँ पे अधानी का चलता है वो मीटर आपको नहीं दिखता फिर आप गर में जाते हो आप बच्चे से कहते हो बेटा पढ़ना है तुम्हें एंजिनियर बनना है डॉक्टर बनना है बेटे से कहते हो बेटी से कहते हो वो लग जाते हैं पढ़ाई शुरू करते हैं शाम का समय आता है आप लाइट स्विश आन करते हो उसके बाद आपका बिल आता है आप कहते हो अरे हजारों उपए चले गए मगर आपको यह नहीं दिखता कि उस बिल के सा पूलम है अदानी वो दिखता नहीं आपको मगर वो हो रहा है तो पूरा का पूरा फाइदा अदानी अम्बानी इन सब को यह देते रहते हैं अच्छा आप देखिए एक और चीज़ नोट कीजिए अब यह बाशन चल रहा है बिखरा आपको बाशन चल रहा है यहां पर कितने मीडिय वाले हैं एक कैमरा दिख रहा आपको बड़ा एक है ना नरेंद्र मोधी के सामने 500 कैमरा क्यों लगे रहते हैं नरेंद्र मोधी जी का आपको चेहरा 24 गंटा टीवी पर मिलेगा आप टीवी ओन करो टीवी ओन करते हो अधानी जी के हम बिजली का पैसा जाता है सीधा जैसे ही ओन किया जैसे आपने टीवी ओन किया खट उनका मीटर वहाँ चालू हो जाता है अधानी जी के घर में और फिर मोधी जी का चेहरा आता है आपको हिंदू धर्म की बात करेंगे हिंदू मुस्लिम की बात करेंगे एक दूसरे से लड़ाएंगे और पैसे अधानी जी के यहाँ चला जाए मैं किसानों की बात करता हूँ मैं मजदूरों की बात करता हूँ मैं छोटे दूकांदारों की बात करता हूँ एक कमी है छोटे दूकांदारों के पास किसानों के पास मजदूरों के पास मीडिया का रिमोट कंट्रोल नहीं है बस यही बात है अगर मीडिया का कंट्रोल हिंदुस्तान के किसानों के हाथ में होता मजदूरों के हाथ में होता बेरोजगार युवाओं के हाथ में होता तो राहूल गांदी का चेरा आपको 24 गंटा मीडिया पे दिखता कि ये हमारा आदमी है ये कर्जा माफी की बात करता है ये बिजली पिल हाफ करने की बात करता है मगर कंट्रोल ही नहीं है आपका कंट्रोल अधानी जी का आपके यहां से पैसे जाता है बताओ भहिया जी एस टी से यहां किसी को फाइदा हुआ नोट बंदी से फाइदा हुआ नरेंद्र मोधी जो किसान बिल्लाई उससे फाइदा हुआ किसी को अच्छा एक और बात बताओ अधानी जी का इन लोगों का अरब पतियों का 14 लाग करोड रुपय कर्जा माफ हुआ है बीजेपी ने यहां किसी का कर्जा माफ किया एक युवा है जिसमें कर्जा लिया हो बैंक के पास जाए कहा कहें कि भहिया मेरा कर्जा माफ कर दो लाटी मार के बगा देंगे उसको कहेंगे कैसी बात करते हो तुम्हारा कैसे कर्जा माफ होगा लाटी मार के बगाएंगे उसको किसान जाता है बैंक में किसान कहता है भहिया हमारा कर्जा माफ करो लाटी मार के टांग तोड़ देंगे अधानी जी जाते है लाल कालीन लग जाता है सलूट मारते हैं सब लोग कहते भाया कितना करजा माफ करवाना है आपको बताईए हम करते हैं तो दो हिंदुस्तान बना रखे हैं एक में 18,000 किसानों ने आतम हत्या किये मद्यप्रदेश में एक हिंदुस्तान में गरीबों के हिंदुस्तान में दूसरे हिंदुस्तान में अरब पती, लंडन में, जापान में, अमरीका में महल खरीद रहे हैं, हवाई जाज में उड़ रहे हैं, मर्सिडीज में, ब्यम डबल्यू में चल रहे हैं, ये दो हिंदुस्तान बना रहे हैं. और मेरा कहना है, कि एक हिंदुस्तान होना चाहिए, उसमें सब की इजदत होनी चाहिए, और उस हिंदुस्तान की रीड के अटी, किसान, मजदूर और युवा हैं, तो सबसे पहले, किसान, मजदूर और युवाओं की देख्माल होनी चाहिए, उनकी रक्षा होनी चाहिए. पहली बार किसान टैक्स दे रहा है पहली बार यह शन की बात है बीमा का पैसा आप उसे चोरी करते हो उसका कर्जा माफ नहीं करते 12% टैक्स ट्रैक्टर पे लेते हो 18% पेस्टिसाइड पे लेते हो 5% खाद पे लेते हो फर्टिलाइजर पे लेते हो किसान अपने पेरों पे कभी खड़ा हो इनी सकता मंडी टैक्स लेते हैं अधानी टैक्स लेते हैं अम्मानी टैक्स लेते हैं तो ये फरक है हमारा पहला काम किसान मजदूर की रक्षा करना दूसरा काम और मैंने 36 गड़ के चीफ मिनिस्टर से ये कहा और यही हम यहाँ करने जा रहे है 36 गड़ में हमने कहा कि देखिए जो भी किसान हुगाता है अलग-अलग डिस्ट्रिक्श में हमारे किसान अलग-अलग चीज़े हुगाते हैं कहीं आम उकता है कहीं दान हुगाते हैं कहीं गेहुँ अलग-अलग चीज़े कहीं टमाटर कहीं आलू 36 गड़ ने हमने कहा है कि देखिए हर डिस्ट्रिक्श में जो डिस्ट्रिक्श के किसान हुगाते है उसका वहाँ पर फूट पार्क लग जाना चाहिए फैक्टरियां अगर वहा तमाटर उगाते हैं तो तमाटर केचप की फैक्टरी वहीं उस डिस्ट्रिक्श में लगनी चाहिए अगर आम तो अचार आम के जो Sources होते हैं जूसेज होते हैं उसकी फैक्टरी वहाँ लगनी चाहिए और 37 घढँ नने बाल जाल बिचा दिया और हमारा 36 घढँ में अगला कदम क्या है हम 37 घढँ में इंटरनाशनल एïरपोर्ट दो टीन इंटरनाशनल एयरपोर्ट खोलेंगे जब हमारी दिल्ली में सरकार आईगे और सीधा 36 घढँ से आम, घान, चावल, गेहूं सीधा एक्सपोर्ट होगा बाकी दुनिया में तो यही हम मध्यप्रदेश के किसान के लिए करना चाहते हैं मगर अगर किसान की रीड की हटी कमजोर होगी तो यह काम नहीं किया जा सकता इसलिए हमारा पहला कदम और आपसे पहला वाइदा किसानों को कर्जा माफ करने का है दूसरा वाइदा, वो भी किसानों के लिए गेहूं के लिए 2,600 रुपे प्रतिक्विंटल और यह 2,600 से 3,000 तक जाएगा दान के लिए 2,500 रुपे प्रतिक्विंटल गैरेंटी मतलब किसान को इससे कम नहीं मिलेगा बिजली 100 यूनिट मुफ्त में और 200 यूनिट उसके बाद वाले हाफ अगर बेटी होगी अगर बेटी होगी तो धाई लाक रुपे बैंक अकाउंट में और 1500 रुपे हर महिने मध्य प्रदेश की हर महिला को मतलब हम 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 आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं क्योंकि हम जानते हैं हम ने आपके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं डाला तब तक इन शेहरों में इन सडकों पर कजबों में गाउं में पैसा नहीं जाएगा जब तक पैसा नहीं जाएगा अर्द्वेवस्ता नहीं चालू हूँ और हम चाहते हैं कि मध्य प्रदेश की अर्द्वेवस्ता चालू हूँ आकरी बाद आपसे कहना चाहता हूँ वो है इन लोगों का जो भरष्टचार है बीजेपी का भरष्टचार इन्होंने सरकार चोरी क्यों की इन्होंने सरकार इसलें चोरी की क्योंकि ये चोरी करना चाहते है इनका मेन प्लान है कि मध्य प्रदेश की जनता से चोरी कैसे की जाए और इसी लिए पहला कदम इनके लिए सरकार चोरी करने का था तो क्या किया व्यापम सुना होगा आपने एक करोड युगाओं का बविश्य बेश डाला चालेस लोगों की हत्या हुई मोधी जी ने इंक्वाईरी करवाई नहीं आपने ये जो मंत्री है तोमर नाम सुना होगा आपने वीडियो देखा इसका वीडियो देखा हैं एक वीडियो नहीं है उसके अलग-अलग वीडियो है कहीं वो सो करोड की बात करता है जैसे मतलब बच्चे कंचों की बात करते न जैसे बच्चे कंचों की बात करते हैं वहीया मेरे पाद चार कंचे हैं पांच कंचे हैं वो करोण की बात कर रहा है सो करोड इधर बेज दो पचास करोड इधर बेज दो पता नहीं कहां बैठा है विदेश में बैठा है कहीं विडियो वाइरल हो रहा है सो करोड इधर पचास करोड इधर दो सो करोड इधर पांच करोड इधर यह आपका पैसा है ये तुमर का पैसा नहीं है, तुमर जी का पैसा नहीं है, आपका पैसा है और हर डिपार्टमेंट में ये करते है स्कूल में बच्चों को जो खाना मिलता है उसमें चोरी विदिशा में हो रही है पटवारी एक्जाम स्कैम, MBBS सीट बिखती है हर चीज को BJP के लोग बेचते है तो यहाँ पर कॉंग्रेस पार्टी को आप पूरा समर्तन दीजिए मैं यहाँ आपको देखिए, नरेंद्र मोधी जी आते है पंदरा लाग का वाइदा कर जाते है पंदरा लाग रुपे मिले किसी को नोट बंदी नरेंद्र मोधी जी ने कहा था नोट बंदी से काला धन मिट जाएगा भाईया वो जो टोमर जी है वो कौन से लंग के धन की बात कर रहा है वो फोन पे उसके बारे में मोधी जी कुछ नहीं कहेंगे अगली बार मीटिंग में आएंगे उनसे पूछना नरेंद्र मोधी जी टोमर जी का बेटा है उस पर आप इंक्वाईरी कब कर आओगे CBI की इंक्वाईरी कब होगी ED की इंक्वाईरी कब होगी मैंने अधानी जी के बात की पार्लिमंट हाउस में मेरी लोकसभा की मेंबर्शिप रद कर दी कहते हैं तुम्हें लोकसभा में नहीं रहना है बहुत डिस्टरब करते हो अधानी जी के बारे में बाचन देते हो बहुत डिस्टरब करते हो तुम्हें लोकसभा में ने रहना तुम्हें बार निकलना है लोकसभा से मेरा घर ले गए सरकारी घर है मैंने उन से कहा ले जाओ मुझे नीचे है तुम्हारा घर मेरा घर पूरा हिंदुस्तान है मेरा घर मेरा घर हिंदुस्तान के गरीब लोगों के दिल में है किसानों के दिल में है मज़़ूरों के दिल में तुमारे घर की कोई जरुवत नहीं मुझे ले जाओ ठाके मैं सच्चा ही बोलूँगा तो ये मैं आपसे कहने आया हूँ अब मद्यप्रदेश को मद्यप्रदेश का प्रगिती का समय आ गया है अब कॉंग्रेस पार्टी को लाईए किसानों के मज़़ूरों के सरकार लाईए युवाओं के सरकार लाईए बेरोजगारी मिटाईए कॉंग्रेस पार्टी को जुताईए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहन